कॉफी एकदम फ्रेश कर देती है, ऐसा लगता है कि एनर्जी आ गई है। I hope कि आप कॉफी पीते होंगे, कोल्ड कॉफी, हॉट कॉफी या कॉफी फ्लेवर आपको पसंद होगा। बहुत सारे पेय पदार्थ, बहुत सारी खाद्य चीजों में हम कॉफी का इस्तेमाल करते हैं। आज मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ कॉफी को चेहरे का कालापन, डेड लेयर हटाने के लिए, साथ ही साथ पिगमेंटेशन मुलाजमा पे भी गजब का काम करेगा। स्किन टैन तो ये ऐसे हटाएगा, आपने अभी कमेंट किया था स्किन टैन दूर करने के लिए पैक बताओ। इस पैक की खास बात यह है कि अगर आप बरसातों में, गर्मी में, सर्दी में, किसी भी वेदर में इसको रेगुलरली लगाते हैं तो आपको इतने बेहतरीन लाभ मिलेंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे।
कॉफ़ी का ये फेस पैक दोस्तों आपको निखार भी देगा और साथ ही साथ कुदरती चमक भी लौटाएगा और आपकी जेब को भी हल्का होने से बचाएगा, क्योंकि पार्लर में जाके ना तो आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे और ना ही अपना समय बर्बाद करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो में देखते हैं कैसे बनाना है, कैसे लगाना है। एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, एक चम्मच मसूर दाल का आटा। मसूर दाल के आटे की जगह पे आप चावल के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच मूंग दाल का आटा, मूंग दाल के आटे की जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं मुल्तानी मिट्टी का। पतला करने के लिए रोज वाटर मिलाएंगे या एलोवेरा जेल या दूध या मलाई, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब देखेंगे एप्लीकेशन कैसे करना है।
तो इस तरह से आपने ये पैक अपने पूरे चेहरे पे लगा लेना है। मोटी लेयर लगाना चाहें या पतली, वो आपकी मर्जी है, आप उसके हिसाब से आप लगा सकते हैं, इसमें कोई मनाही नहीं है दोस्तों। स्किन टैन क्यों होती है? जब हम सूर्य के प्रभाव में सीधे चले जाते हैं, हम अपनी स्किन को प्रोटेक्ट नहीं करते हैं। सनस्क्रीन बहुत काम की चीज होती है, तो मैं आपको सलाह दूंगी कि सनस्क्रीन का इस्तेमाल रेगुलरली कीजिए, लेकिन भारतीय गर्मी के हिसाब से एस पी एफ फिफ्टी से कम सनस्क्रीन आपके लिए यूजलेस है, कोई फायदा नहीं है। या आप एक काम और कर सकते हैं, अपने स्किन स्पेशलिस्ट को दिखाइए, एक बार मिलिए, उनको अपना स्किन टाइप दिखाइए, वो रिकमेंड करेंगे कि आप किस त्वचा के मुताबिक आपको कितने एस पी एफ की सनस्क्रीन चाहिए, क्योंकि एस पी एफ बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है दोस्तों, जिसको हम हमेशा अंडर एस्टिमेट करते हैं। हम मार्केट में जाते हैं, बहुत सारे सौंदर्य प्रसाधन देखते हैं, उसमें से अच्छी सी बॉक्सिंग जिस चीज की भी लगती है, जिस भी सनस्क्रीन की अट्रैक्टिव पैकिंग होती है, हम उसी को ही उठाते हैं या सिर्फ ब्रांड पे जाते हैं। बट आपको ये देखना है कि एस पी एफ आपकी त्वचा के मुताबिक होना चाहिए और साथ ही साथ जो हम बाहर से लगाते हैं उसका फायदा होता है, लेकिन आपने अपना खान पान, डाइट और हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाना है और हर्बल हो जाना। मोनिका के पिटारे से आपके लिए ऐसे ही मस्त मस्त D I Ys, home remedies आती हैं, तो आप जरूर ट्राई करते हैं वो, आप कमेंट सेक्शन में राय भी साझा करते हैं, रिजल्ट भी बताते हैं। तो आपने ये वीडियो शेयर भी करना है, आसपास वालों को, पड़ोसियों को, मोहल्लेदारों को, रिश्तेदारों, सबको बताओ यार, आप लाभ उठा रहे हैं उनको भी तो लाभ उठा मिलना चाहिए ना, वो भी लाभ उठाएं, कितना अच्छा लगता है। तो ये वाला जो पैक है हफ्ते में कम से कम एक बार, नहीं तो दो बार आपने जरूर लगाना है। इस पैक को लगाने के लिए कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, जैसे आप चाहो वैसे लगाओ। मैंने ब्रश से लगाया है, आप उंगलियों की सहायता से, हाथ से या आप स्पून से लगा सकते हैं, आपकी खुली मर्जी, आपको आपको जैसे ठीक लगता है आप वैसे, मैं आपको दुविधा में नहीं डालूंगी, ठीक है। दूसरा, कोई एक आध चीज अगर नहीं होती है तो आप स्किप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है भाई ये एकदम ऐसा कोई रूल बुक में नहीं लिखा है, ये सारी हर्बल चीजें हैं। एक आध इंग्रेडिएंट अगर मिक्स हो गया, जब अगली बार आएगा तब आप लगा लो, सिर्फ उसी इंग्रेडिएंट को दही में मिक्स करके लगा लो बराबर। अच्छा, पैक जब भी आप लगाते हैं तो आप ध्यान रखिए कि रात के समय अगर आप लगाएंगे तो आपको रिजल्ट बेहतर मिलेंगे। इसका इस्तेमाल महिलाएं, पुरुष, लड़के, लड़कियां सब कर सकते हैं, मेरे यहाँ कोई भेदभाव नहीं होता है। खूबसूरत दिखने का हक सबको है, ठीक है। अच्छा, और ध्यान रखने की बात यह, अगर आपको जरा भी लगे कि भाई ये स्किन पे सूट नहीं करेगा तो आपने जरा सा यहाँ पैच टेस्ट कर लेना, या यहाँ थोड़ा सा लगा के इस तरह से पैच टेस्ट करके देख लो, आपको इमीडिएटली पता चल जाएगा स्किन पे क्या। वैसे तो नॉर्मल चीजें मिलाई है, कोई ऐसा कोई चीज है ही नहीं इसमें जिसका साइड इफेक्ट हो, ठीक है। कोई और वीडियो देखना है तो बिंदास कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए फटाफट से, एक ही नहीं दस बारह वीडियो की लिस्ट भेजो आप, जो जो वीडियो आपको देखने हैं। और साथ ही साथ आपने एक काम और करना है, वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो लाइक जरूर करो, और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से कर लो, अच्छा लगता है जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। अब आधा घंटा, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, जितनी आपकी इच्छा है या जितनी देर आप बैठ सकते हैं पैक लगा के, आप लगा के बैठिए। और उसके बाद नॉर्मल पानी से आपने चेहरा वॉश कर देना और उसके बाद लगाना है अपना फेवरेट मॉइस्चराइजर। हफ्ते में कम से कम एक बार नहीं तो दो बार इस पैक का इस्तेमाल जरूर करें।